Hello everyone, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं Class 10th की बुक फर्स्ट फ्लाइट से एक Poem, जो Poem बहुत ही डिफरेंट है, बहुत ही इंफॉर्मेशनल है, जहां हमें पता चलेगा कि एक ह्यूमन बीइंग और एनिमल में क्या डिफरेंस होता है। तो जो एनिमल होते हैं वो दिखावा नहीं करना जानते हैं, वो जैसे होते हैं बिल्कुल वैसे ही होते हैं। तो पोएट इस Poem के माध्यम से हमें यही बताना चाहते हैं कि जो animals होते हैं वो ह्यूमन बीइंग से थोड़ा अलग होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारी Poem का नाम है animals. Animals के बारे में आप सभी जानते हैं क्या होते हैं animals, जानवर होते हैं। तो देखिए, पहले Poem को पढ़ने से पहले मैं बता देती हूँ, इसके पोएट का नाम है वाल्ट विटमैन और ये एक अमेरिकन पोएट थे। ये जो Poem ली गई है animals Poem, इसे एक टाइटल दिया गया है animals, ये एक Poem से ली गई है, एक लॉन्ग Poem से ली गई है और उस लॉन्ग Poem का नाम है सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ। उसका एक छोटा सा पार्ट है ये। और जो हमारे पोएट थे वो थोड़ा हट कर लिखते थे, यानी कि उनके टाइम में जब वो Poem लिखते थे तो सभी राइम, राइम स्कीम बनाकर एक Poem लिखते थे। सभी, अ, लाइंस में लास्ट के जो, लास्ट के जो लेटर्स होते थे, वर्ड्स होते थे, वो राइमिंग में हो-, राइमिंग होते थे। लेकिन जो वाल्ट विटमैन थे वो थोड़ा हट के लिखते थे, वो फ्री वर्स में लिखते थे। फ्री वर्स होता है जिसमें कोई बाउंडेशन नहीं होती है कि हमें राइमिंग में लिखना है, बी सी, मतलब इस तरह की कोई पोएटिक डिवाइस वो यूज़ नहीं करते थे। तो देखिए, पढ़ते हैं इस Poem को और देख, जानते हैं कि वो क्या कहना चाहते हैं इस Poem के माध्यम से, किस तरह से उन्होंने animals को ह्यूमन बीइंग से डिफरेंट बताया है। The poet tells us that he feels more at home. Feels more at home का मीनिंग है यहाँ पर कंफर्टेबल विद animals. तो वो कहते हैं, वो हमें ये बताते हैं कि वो जो है ज़्यादा कंफर्टेबल रहते हैं किसके साथ, animals के साथ, देन ह्यूमंस। ह्यूमन से ज़्यादा वो कंफर्टेबल animals के साथ रहते हैं। Whom he find complicated and false, मतलब जो ह्यूमन बीइंग होते हैं, ह्यूमन के बारे में बताया गया है, वो थोड़े कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, थोड़े जटिल होते हैं, यानी कि उनका पता नहीं चलता है उनके अंदर क्या है, वो क्या सोच रहे हैं, तो इसलिए उन्हें कॉम्प्लिकेटेड बताया गया है। और वो झूठे भी होते हैं, यानी कि वो दिखावा करते हैं। कौन? ह्यूमन बीइंग। ह्यूमन बीइंग जैसे होते हैं वो ऐसे दिखते नहीं हैं, वो दिखावा करते हैं। इसलिए जो पोएट हैं वो कहते हैं कि इसलिए मुझे ह्यूम-, जो animals है वो बहुत ज़्यादा पसंद है, ह्यूमन बीइंग मुझे इतना पसंद नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम Poem को। I think I could turn and live with animal, they are so placid and self contained. Self contained का मतलब होता है, अ, आत्मसंतुष्ट। तो यहाँ पर जो पोएट हैं वो कह रहे हैं कि मैं क्या सोचता हूँ कि मैं किसके साथ रह सकता हूँ? मैं Animals के साथ रह सकता हूँ। जैसे मैं ह्यूमन बीइंग हूँ, ह्यूमन बीइंग के साथ रहता हूँ, तो मैं सोचता हूँ कि मैं वहाँ से हटकर Animals के साथ रह सकता हूँ। They are so placid and self content. वो बहुत, उन्हें बहुत अच्छे लगते हैं और वो जो है सेल्फ सेल्फ कंटेंट होते हैं, यानी कि वो अपने आप में संतुष्ट होते हैं, उन्हें ज़रूरत नहीं होती है किसी दिखावे की। I stand and look at them long and long. वो कहते हैं कि मैं काफ़ी समय तक, लॉन्ग एंड लॉन्ग यानी कि बहुत लंबे समय तक खड़ा होकर उन्हें देख सकता हूँ। मैं देखता भी रहता हूँ उन्हें खड़ा होकर काफ़ी लंबे समय तक। They do not sweat and whine. Whine का मतलब होता है कंप्लेन, शिकायत करना। वो ना तो पसीना बहाते हैं, जैसे लोग होते हैं बहुत मेहनत करते हैं, हमें ये चीज़ गेन करनी है, वो चीज़ गेन करनी है, तो पसीना बहाते हैं, लेकिन वो ऐसे होते हैं ना तो वो पसीना बहाते हैं ना ही वो कंप्लेन करते हैं। जैसे कि हम कंप्लेन करते हैं ना कि मैंने तो ऐसा किया था लेकिन ऐसा हो गया, उसकी वजह से ऐसा हो गया, लेकिन वो इस बारे में कोई कंप्लेन नहीं करते हैं। अबाउट their condition, अपनी कंडीशन के बारे में वो कभी भी कंप्लेन नहीं करते, वो जैसी स्थिति में है बिल्कुल सही रहते हैं। They do not lie awake in the dark and weep for their sin. Sin means होता है पाप, ठीक है। तो ना तो वो रात में जाग कर काम करते हैं, जैसे हम होते हैं ना, हम सोचते हैं दिन में ये काम नहीं हुआ, चलो कोई नहीं रात में कर लेंगे, या हम ओवर टाइम कर ले कर लेंगे, जॉब करते हैं तो तो उनके साथ ऐसा नहीं है, वो रात में नहीं जागते, वो टेंशन फ्री होते हैं, आराम से सोते हैं। यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि उन्हें किसी भी तरह की कोई टेंशन नहीं होती है, वो आराम से सोते हैं और वो अपने पाप के लिए रोते भी नहीं हैं कि हमने ऐसा कर दिया। वीप मीन्स होता है रोना। They do not make me sick discussing their duty to God. अब यहाँ पर जो पोएट हैं वो कहते हैं कि वो मुझसे डिस्कस भी नहीं करते इस बारे में कि हम भगवान की पूजा करें, हम चर्च जाएं, हम ऐसा करें, हम वैसा करें, नहीं, वो इस तरह का कोई डिस्कस नहीं करते। उन्हें नहीं पता है गॉड क्या है, मतलब इस तरह की चीज़ों से उन्हें कोई मतलब नहीं है। Not one is dissatisfied. अब वो कह रहे हैं कि जितने भी Animals हैं उनमें कोई भी ऐसा नहीं है जो डिससेटिस्फाइड हो कि भाई उन्होंने कंप्लेन करना शुरू कर दिया। डिससेटिस्फाइड क्या होते हैं? जो कंप्लेन करना शुरू कर देते हैं। Not one is demandant with the mania of owning things. तो देखिए यहाँ पर बहुत ही ज़रूरी और इम्पोर्टेंट बात की कही गई है और बहुत अच्छी बात कही गई है।
बताया जा रहा है कि, कि उनकी कोई डिमांड नहीं होती है, उनकी कोई मांग नहीं होती है, उनके पास जितना होता है वो उतने में ही खुश होते हैं, वो कभी भी डिससेटिस्फाइड नहीं होते हैं। और उन्हें जो है चीज़ों को रखने का भी शौक़ नहीं होता है। जैसे ह्यूमन बीइंग होते हैं ना कि आज हमें ये ख़रीदना है, आज हमें नया मोबाइल ख़रीदना है, आज हमें एलईडी ख़रीदनी है, आज हमें ये खरीद, नहीं, उनकी ऐसी कोई डिमांड नहीं होती है। जितना उनके पास होता है वो उतने में ही खुश रहते हैं, वो कोई चीज़ अपने पास रखना नहीं चाहते हैं। इसलिए पोएट को जो Animals है वो बहुत ज़्यादा पसंद है। आगे देखिए, आगे क्या कहा गया है। Not one kneels to another nor to his kind that lived thousand of years ago. Thousand of years ago live का मतलब कहा गया है कि हजारों साल पहले जो उनके पूर्वज थे उनके लिए। तो देखते हैं यहाँ पर वो कहते हैं कि वो किसी के सामने अपने घुटनों पर नहीं टिकते हैं। जैसे हम हैं ना, हम किसी की रिक्वेस्ट करते हैं अपना काम निकालने के लिए, चाहे हमें अपने घुटनों पर भी गिरना हो, तो कहा जा रहा है कि वो अपने घुटनों पर नहीं गिरते हैं और ना ही वो किसके लिए घुटनों पर गिरते हैं। जैसे हम हैं अपने पूर्वजों को पूजते हैं तो उनके लिए प्रे करते हैं, प्रार्थना करते हैं, तो वो उनके लिए भी घुटनों पर नहीं गिरते हैं जो हजारों साल पहले उनके पूर्वज थे, उन्हीं के जैसे थे। Not one is respectable और अनहैप्पी, ना तो यहाँ पर कहा गया है कि कोई रेस्पेक्टेबल है, ना ही कोई यहाँ पर दुखी है। Animals के बारे में कहा है, उन्हें सम्मान की भी कोई ज़रूरत नहीं है, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उनका कोई सम्मान करता है या नहीं करता है, वो दुखी भी नहीं होते हैं। ओवर the whole अर्थ, मतलब इस धरती पर जितने भी एनिमल हैं सभी की बात कही जा रही है कि उन्हें ना तो सम्मान की चिंता है, ना वो दुखी रहते हैं, धरती पर जितने भी एनिमल हैं। So they show their relations to me and I accept them. और यहाँ पर पोएट कहते हैं कि अगर वो अपना, अ, मेरे साथ अपना रिलेशन शो करना चाहते हैं तो मैं उसे एक्सेप्ट करता हूँ, यानी कि वो जिस तरह के हैं वो ऐसा ही दिखाना चाहते हैं। अगर वो गुस्सैल हैं तो वो गुस्सा दिखाना चाहते हैं, अगर वो प्यार करते हैं, अ, किसी भी ह्यूमन से और मुझसे तो वो अपना प्यार दिखाते हैं। तो वो जिस तरह का शो ऑफ करते हैं, जिस तरह का मेरा उनसे रिलेशन है, मैं उसे एक्सेप्ट करता हूँ। They bring me tokens of myself, they evince them plainly in their possession. तो यहाँ पर देखो बहुत ही प्यारी लाइन कही गई है, वो मुझे मेरे होने का संकेत देते हैं। यहाँ पर पोएट कह रहे हैं कि वो मुझे मेरे होने का संकेत देते हैं।
कौन देते हैं? जो Animals हैं। मतलब अगर मैं उनके सामने होता हूँ तो वो जैसा मैं हूँ, अगर उन्हें मैं पसंद हूँ तो मुझे प्यार करते हैं, अगर मैं उन्हें नापसंद हूँ तो वो मुझे प्यार नहीं करते हैं, मुझे डराते हैं। तो वो कहते हैं कि वो मुझे मेरे होने का संकेत देते हैं और साफ तौर पर अपने व्यवहार से वो प्रदर्शित कर देते हैं। ऐसा नहीं है कि उनके मन में कुछ है और वो दिखाना कुछ और चाहते हैं, तो वो साफ तौर से उसे प्रदर्शित कर देते हैं। I wonder where they get those token. अब वो कहते हैं यहाँ पर कि मुझे आश्चर्य होता है। क्या देखकर मुझे आश्चर्य होता है कि उन्हें वे संकेत कहाँ से मिलते हैं। मैं बहुत, मुझे आश्चर्य है कि वो संकेत उन्हें कहाँ से मिलते हैं कि हमें कैसा दिखावा करना है। इस चीज़ को लेकर मैं बहुत आश्चर्यचकित हूँ। Did I pass the way huge time ago and negli negligently drop them. Negligently का मतलब होता है मूर्खता से। क्या होता है नेग्लिजेंट का मतलब? मूर्खता से। वो कह रहे हैं कि I did pass the way huge time ago, जिस जगह पर वो रहते हैं, यानी कि वहाँ जहाँ वो जंगल में रहते हैं, तो मुझे तो ऐसा लगता है कि एक लंबे समय पहले मैं वहाँ से गुजरा और मैंने मूर्खता से ड्रॉप दैम। दैम का मतलब कहा गया है कि जो इंसान के अंदर काबिलियत होती थी, जैसे इंसान पहले होते थे ना कि वो जैसे होते थे वैसा ही दिखावा करते थे, ये सारे गुण अब Animals में आ गए हैं, वो जैसे होते हैं वो वैसा ही दिखावा करते हैं। तो यहाँ पर पोएट कहता है कि मुझे तो ऐसा लगता है कि मैं कभी उनके रास्ते से गुजर रहा था और मैंने मूर्खता से जो गुण मेरे अंदर थे वो उस वहाँ पर गिरा दिए और उन Animals ने उन्हें अपना लिया। तो देखिए यहाँ पर कितनी प्यारी लाइन कही गई है, कितना अच्छा संदेश दिया गया है कि ह्यूमन बीइंग्स जो है वो कैसे होते चले जा रहे हैं और जो Animals हैं वो कैसे हैं। तो यहाँ पर पोएट हमें ये समझाना चाहते हैं कि दिखावा करने की ज़रूरत नहीं है, इंसान जैसा होता है ना, जैसा उसका नेचर होता है उसे वैसा ही शो ऑफ करना चाहिए। शो ऑफ करने से कुछ नहीं होता है कि अंदर से तो उनके, उनके अंदर घृणा भरी है, बाहर से प्यार दिखाते हैं, नहीं। अगर इंसान है कोई तो बिल्कुल हमें वैसा ही शो करना चाहिए जैसा कि हमारे अंदर है, यानी कि जैसा हम फील करते हैं दूसरों के लिए। हम Animals से भी गए हैं क्या, गए गुजरे हैं क्या, यहाँ पर पोएट ये कहना चाहते हैं। तो Animals कैसे होते हैं, बहुत ही इनोसेंट होते हैं। क्यों? क्योंकि उनके मन में जो होता है वही चीज़ वो शो करते हैं। तो कैसी लगी आपको Poem और क्या मोरल मिली आपको इससे, आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक इंग्लिश लिटरेचर NCERT की सारी बुक सॉल्व कर रहे हैं और साथ ही साथ हम कर रहे हैं ग्रामर के सभी टॉपिक्स। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए बाय बाय।